ममी मेरे ना सर फट रहा है बोज़ाता टांके लगा दूँँ अरे पागल हो गया है अरे सर फट रहा है मतलब दर दो रहा है अचा अचा सोरी कोई दवाई है आपके पास ने दवाई तो नहीं है पर 10 उर्पे है अब इनका क्या करूँ जाके दवाई लेया यह तो मेरी सिर्फ जवानी मैसूस करवाने के लिए है अब तर समझ में आया ना कि ये मेरी बंदी हाँ हाँ और तू इसका बंदा शांत मेरी चांद शांत ओके माई लव पर ममी पाबा को पता इन सब का पर उनको तो तेरा भी नहीं पता मेरा क्या नहीं पता आपे चूपकर यार तो बेटा जो लोग मुझे उठा के लेके गए थे ना उन्होंने मेरे साथ ने एक्चुली वो किया सो मच पाइनफुल स्टोरी वो सॉरी कंटीन, कंटीन थैंक्यू तोनोंने जबरस्ति कि आपके साथ अरे नहीं जबरस्ति की बात नहीं है मन तो मेरा भी था वैसे मुझे बोलना तोने चाहिए पर यह औरत कमाल की है अपे तूना यह यह एक निया पब्दी आया फाइनली नहीं सारवार बिना किसी हैकर की जो नो हाँ तो जिसने जो भी मेरे साथ किया यह वह एक्चुली मेरा बच्पन का प्यार हुआ करता था कभी एक मिनट यह स्टोडी का कॉंसा ट्विस्ट है तूड मैं कहा रहा हूँ यह स्टोडीयम तो एकता कपूर को बेज ले पकाभी मस दोगी तू पागल है के बे मुझसे गलती होगी प्लीज माफ कर दे मुझे ममी यह मुझसे माफी क्या मांग रहे हो यह मैं तो कब कही हो नो माफी तब को पापा से मांगनी चाहिए उसी बात की हमत नहीं होगी कैसे बताओ डूडी से मैं त्रियाग कर सकता हूँ अबे तू ना अरे बेटा तू मिस्टर केरनी जी यहां कैसे आना हुआ आप इसको जानते हो हां मेरा बोस है अरे वो इसके पापा की डेथ होगी ना तो भी यही ओफिस चला रहा है अरे यहां चल के रहा है हुआ क्या मेरा एक तो यहां सर फट रहा है उपर से ला टांके लगा दू अरे तीन पागलों के परिवार में हुआ अरे इसको बतने क्या होते रहत है खेर तुम ना इसको घर दिखाला हो अज पहली बार घर में आये है जी अभी ले जाती हो और उपर से नीचदक दिखालाती हो एक लाट लाट कि इसनी कि ऑैप